जय हिंद दोस्तों। तो जी हाँ दोस्तों, ये हम लोग आसानी से बना सकते हैं। सिर्फ अगर आप ये वीडियो को पाँच मिनट देख लेंगे तो आप आसानी से जो है powerpoint में फ़ोटो से आवाज़ निकलने वाले टेम्पलेट बनाने में सक्षम हो जाएंगे। आइए दोस्तों पहले डेमो देखते हैं और फिर स्टार्ट करूंगा कि ये कैसे बनाना है। साउंड इफेक्ट आप कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे ये मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, ठीक है। तो पहले डेमो को स्टार्ट करते हैं, जैसे इसमें जो है कर सकते हैं। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। बस ये जब आप टेम्पलेट बना लेते हैं, एक बार आपको बस पाँच मिनट मेहनत करना है, बाकी आपको कभी भी ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं होगा। बस यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए टेम्पलेट हमारा बना बनाया आ गया है। बस इस पे आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ से मैंने आपको पहले के भी वीडियो में बताया, यहाँ से आप जो है ऑनलाइन इमेज सर्च करके इंसर्ट करा सकते हैं। यहाँ पे मैंने हैंड लिखा, मैं इसे सर्च कर लेता हूँ और यहाँ पे देखिए हैंड की जो है फ़ोटो आ गया है। आप यहाँ से जो टाइप है, यहाँ पे टाइप में आप जो है या तो ट्रांसपेरेंट लेंगे या क्लिप आर्ट लेंगे, ठीक है। तो आप ट्रांसपेरेंट ले के और आप इंसर्ट करा लेंगे। तो जैसे आप यहाँ पे सेलेक्ट करके इंसर्ट पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हैंड की जो है इमेज आ जाता है। ओके, यहाँ पे आ गया है। अब इसमें साउंड इफेक्ट लगाना है तो बस यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ है वर्क ऑफलाइन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। फिर से मैं कर लेता हूँ और यहाँ से वर्क ऑफलाइन पे क्लिक करूँगा, ये पीसी में लेकर के जाएगा और यहाँ से मैं कर लेता हूँ ऑल फाइल। यहाँ पे जितने भी एम पी थ्री में हमने डाउनलोड कर रखा है तो हैंड का जो साउंड इफेक्ट है यहाँ पे है और मैं इसे इंसर्ट करा लेता हूँ। तो यहाँ पे साउंड इफेक्ट आ गया। तो जब ये इंसर्ट हो जाएगा तो आपको बस एक काम करना है कि यहाँ प्ले बैकग्राउंड में क्लिक कर देना है, बस ये आपका हो गया है। चलिए अब मैं इसको आपको सुना के दिखाता हूँ। देखिए ये आ गया, यहाँ देखिए हैंड का आ गया। तो आप बच्चों को पूछेंगे कि ये किस चीज़ का इमेज है, ठीक है, और बच्चे बताएंगे। और उसके बाद इसकी आवाज़ क्या होता है तो आप इस बटन पे जैसे क्लिक करेंगे तो उसके आवाज़ भी सुनाई देगा, कुछ इस तरह से। तो इस तरह से बहुत ही मज़ेदार है और इस तरह से जो है बच्चों के लिए बना सकते हैं, ठीक है। तो ये टेम्पलेट कैसे बनाते हैं तो आइए जानते हैं। तो सबसे पहले आपको जो है powerpoint को ओपन कर लेना है, जैसा कि यहाँ पे हमने powerpoint ओपन कर लिया है। और यहाँ से लेआउट में जाएंगे और यहाँ से हम लोग जो है ब्लैंक स्लाइड ले लेंगे। जब ये ले लेते हैं आप, अब आपको क्या करना है कि आपको व्यू में जाना है। यहाँ पे मैं व्यू में आ जाता हूँ और फिर मैं आ जाऊँगा स्लाइड मास्टर।
देखिए जब भी भी कोई भी टेम्पलेट बनाना हो तो आपको स्लाइड मास्टर में ही आके बनाना है, ठीक है। टेम्पलेट का मतलब है कि आपको स्लाइड मास्टर में ही आके बनाना है और स्लाइड मास्टर में आकर के जब आप एक बार मेहनत कर लेते हैं तो आपको बार बार मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होता है। चलिए यहाँ पे आगे, अब इसका देखिए बैकग्राउंड जो है फिर से चेंज हो गया है, तो यहाँ से भी जो है आप बैकग्राउंड यहाँ से भी ले सकते हैं, तो इस तरह से आ जाएगा। जब इसका बैकग्राउंड डिजाइन हो गया तो अब इसमें आता है इंसर्ट कराने का। इंसर्ट कराने के लिए आप पहले जो है इंसर्ट में जाएंगे और शेप में जाएंगे और यहाँ से आप रेक्टेंगल राउंड वाला जो है राउंडेड रेक्टेंगल जो है यहाँ पे इंसर्ट करा लेंगे कुछ इस तरह से। और यहाँ जो आपको ये पॉइंट जो दिख रहा है, ये वाला नहीं, ये कॉर्नर वाला से तो साइज छोटा बड़ा होगा, आपको ये जो पॉइंट दिख रहा है यहाँ से आपको इसे राउंडेड बना लेना है। सेफ फील में आप जैसा कलर रखना चाहें आप रख सकते हैं, और या तो आप मैं वाइट ही रख लेता हूँ। और यहाँ से मैं शेप आउटलाइन को नो आउटलाइन कर दूंगा और फिर मैं इस शेप के ऊपर राइट क्लिक करूँगा, ठीक है। और इसको मैं थोड़ा सा फॉर्मेट करना चाहूँगा, फॉर्मेट पे जाता हूँ और यहाँ से मैं ले लूँगा, इफेक्ट में जाऊँगा और फिर शैडो इसमें थोड़ा लगाना है तो शैडो में जाके और फिर मैं यहाँ से जो है ये वाला शैडो इफेक्ट लगा लूँगा और थोड़ा सा ट्रांसपेरेंसी को जो है कम कर दूंगा ताकि ये बटन जो है थोड़ा सा उभरा हुआ लगे, ठीक है। इस तरह से ये हो गया। अब इसमें हमको लिखना है show image, S H O W, show I M A G E image, control A से ऑल सेलेक्ट और यहाँ से ब्लैक कर देंगे ताकि ये हम मेरा जो है यहाँ पे दिखना स्टार्ट हो जाए। और इसका आप जो है साइज होम में जाएंगे और यहाँ से इसकी साइज जो है बड़ा कर लेंगे, ठीक है। कुछ ये ज़्यादा हो गया इस तरह से ये हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको ऐसे सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी से इसकी डुप्लीकेट बना लेंगे और एकदम बिल्कुल जो है कॉर्नर पे जब आप माउस पॉइंटर को रखेंगे तो ये बिल्कुल इस तरह का मूव टूल बन जाएगा और इस तरह से आपको जो है इसे सही जगह पे पोजीशन पे इसे रख देना है। अब यहाँ पे शो इमेज के जगह पे बस जो है आपको लिख देना है sound, S O U N D, sound, ठीक है। चलिए ये हो गया। सेलेक्ट में जा कर के सिलेक्शन पेन ले लेंगे और यहाँ से जो है इन दोनों को क्या करना है कि थोड़ा सा रीनेम कर लेंगे। तो यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे और ये जो लिखा हुआ है इसे सेलेक्ट करके कॉपी कर लेते हैं। और यहाँ पे जब हमने सेलेक्ट किया है तो यहाँ पे देखिए यहाँ भी सेलेक्ट दिख रहा है आपको, बस आपको इस पे क्लिक कर लेना है और इन सभी को सेलेक्ट करके इसे बैक स्पेस से हटा लीजिए और इस पे आप जो है इस पे इसे रीनेम कर लेंगे। उसी तरह से इस पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है क्लिक करके यहाँ से आप टाइप भी कर सकते हैं, S O S O U N D sound लिखेंगे और ये भी क्या हो गया हमारा रीनेम हो गया, ये दोनों रीनेम हो गया। चलिए अब आपको यहाँ पे इंसर्ट कराना है, स्लाइड मास्टर में जाएंगे। अब यहाँ पे हमको दो चीज़ इंसर्ट कराना है। पहला यहाँ से इंसर्ट में जो भी इंसर्ट आप कराएंगे तो इंसर्ट प्लेस होल्डर में जा करके और यहाँ पे है ऑनलाइन इमेज, ताकि हमें इमेज लेने में आसानी हो। ऑनलाइन इमेज यहाँ पे हमने यहाँ पे इंसर्ट करवा लिया, हो गया। अब दूसरा हम जो इंसर्ट कराएंगे यहाँ कराएंगे मीडिया, मीडिया में जाएंगे और यहाँ पे इस तरह से एक बटन बना लेंगे। चलिए इतना हो गया। अब जो है दोस्तों हम लोग सीखेंगे एनिमेशन देने का, ठीक है, कि इसमें कौन सा एनिमेशन पड़ेगा और फिर जो है इसमें हम ट्रिगर कैसे लगाएंगे। तो यहाँ पे अब लोग हम लोग जो एनिमेशन में आ गए हैं तो एनिमेशन जो है इसमें लगाना है हमको, ठीक है, इसमें तो इस इमेज को आप सेलेक्ट कर लीजिए जहाँ पे लिखा हुआ है और एनिमेशन में जाइए और इधर आप एनिमेशन पेन ले लेंगे ताकि जो भी एनिमेशन हम लगा रहे हैं वो दिखे। अब यहाँ से हम लोग जो है एनिमेशन ऐड कराएंगे, ऐड एनिमेशन से हम लोग जूम एनिमेशन ऐड कराएंगे, लेकिन इसको अब हम ट्रिगर देंगे कि जब हम इस बटन पे क्लिक करें, सो इमेज वाले बटन पे जब हम लोग क्लिक करें तभी ये जो है इमेज जूम होकर के आए। तो अब यहाँ से हम लोग ट्रिगर में जाएंगे और क्लिक ऑन किस पे, सो इमेज वाले बटन पे, ठीक है, इस तरह से। उसी तरह से अब हम लोग जो है इसमें एनिमेशन देंगे मीडिया में और इसमें भी दे देते हैं जूम वाला, ठीक है, और ये जूम वाला एनिमेशन यहाँ पे लग गया। अब इसमें भी हम लोग क्या देंगे, ट्रिगर देंगे और इसमें बताएंगे कि जब हम साउंड वाले बटन पे क्लिक करें तब जा करके जो है ये साउंड प्ले हो, ठीक है। बस इतना आपको कर देना है और आपको कुछ नहीं करना है। व्यू में आइए और नॉर्मल पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ से अब आप जो भी आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपको फॉर्मेट बना बनाया मिल जाएगा। जो फर्स्ट वाला है ऊपर वाला, इसे आप डिलीट कर दीजिए। अब आप इसे जहाँ भी चाहें अपने सिस्टम में सेव करके रख सकते हैं। इधर बाकी सभी चीज़ें को आप जो है हटा दीजिए। अब आप इस ये आपका बन के तैयार हो गया है। अब आप क्या करें, जो भी आप यहाँ पे इमेज पहले डालेंगे, जो भी इमेज इसमें लेना हो, जैसे यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ elephant, E L E P H A N T. चलिए एलिफेंट का टाइप में जाएंगे और यहाँ से ट्रांसपेरेंट ले लेंगे और यहाँ से कोई भी एलिफेंट यहाँ पे चेक ट्रिक लगा करके और इसमें इंसर्ट करवा लेंगे। यहाँ पे देखिए एलिफेंट हो गया। अब यहाँ पे मीडिया लगाना है, यानी कि इसका साउंड लगाना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, वर्क ऑफलाइन यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमने रखा है डेस्कटॉप पे साउंड वाले फोल्डर में, तो यहाँ से ऑल कर लेते हैं। तो यहाँ पे एलिफेंट का साउंड है और यहाँ पे हम लोग लगा लेंगे और यहाँ पे सिर्फ जो है प्ले बैकग्राउंड कर देंगे, बस ये हो गया हमारा। फिर होम में जाएंगे, फिर से यहाँ पे नया लेंगे और फिर से आपको यहाँ पे जो भी इंसर्ट कराना हो आप करवा सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपका बन जाएगा और जब बन जाएगा तो यहाँ से शो स्लाइड शो पे क्लिक करके टेम्पलेट बना करके आप अपने बच्चों को ऑनलाइन पढ़ा सकते हैं या आप जैसा चाहें आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों आपने टेम्पलेट बनाना तो सीख लिया है, अब मैं आपको बताता हूं कि साउंड आपको कहां से डाउनलोड करना है। साउंड डाउनलोड करने के लिए आप अपने कंप्यूटर में जो है गूगल क्रोम को ओपन कर लेंगे। जैसे गूगल ओपन होगा तो गूगल क्रोम में आपको टाइप करना है मोब सी यू पी कप, ठीक है, M O B mob C U P cup आपको लिख करके एंटर कर देना है। और यहाँ पे आपको जो फर्स्ट रिजल्ट आएगा मोब कप डॉट नेट, आप इस वेबसाइट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जिस भी एनिमल का चाहिए, जैसे पैरोट चाहिए, P A double R O T लिख करके आप एंटर कर देंगे तो आपके सामने जो है पैरोट का जो है यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सिंपल सा है, आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे है download M P three for Android, आप यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके सिस्टम में ये डाउनलोड हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है कोई भी साउंड इफेक्ट इस वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि ये सारा चीज़ें आपने सीख लिया है, समझ लिया है और आप, आप भी जो है इसे बनाने का ट्राई करेंगे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।